बिमेतर में मंद्ची रुद्रगुरु के काफिले पर पत्राफ हो के अभी थी रात इछाल गाव में मंद्ची रुद्रुकुरु अपने प्रिचार में लखी हुई थे तबी अच्छाना कुछ अग्यात लोगों ने भारती जंतपार्टी जंदबाद के नारे लगाती हुए मंत्री रुद्र कुमार के काफिले के उपर पत्राफ कर दिया हलाकि इस पत्राफ से किसी को कोई गंभी चोड तो नहीं आई है लेकिन मंत्री रुद्र गुरु की गाड़ी के काच तूट गया कटना के बाद नवागर विधानसवाश शेतर के कॉंग्रस निताओ ने नवागर थाना जाकर उन अग्यात लोगों के खिलाप रिपोर्ट दर्ज कराने का प्रयास किया लेकिन अग्यात लोगों ने रिपोर्ट नहीं दर्च कराने दियो और आपको बताते हैं देखिए हंगामा देखकर तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं किस तरह से हापर बीज़ेपी जिन्दाबाद के नारे लगाए गाए और उसके बाद प्रचार के दौरान मंतरुजी पर हमला कर दिया क्या है जिसके सारे लोग मुंदा करते हैं और ऐसे लोगों के उपर तबकाल कारवाही होने चाहिए इसलिए सैफरोष और अगर कारवाही कल नहीं होगी तो हज्जारों कि संख्या में ठाने का घराव करेंगे और बाजना प्रत्यासित उपर कारवाही कि मान करें पूरे मामले में जांच की जारी है लिखिताविद्र की आदार गुब में एफाई यार काइन ही की जा रही है और पुलीश के दोरा जांच की जारी है और इस घठना के मद्दे नजर शुरक्षा के अतेरिक्त इंतजाम किये जारे है झाल, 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 झाल.